हेलो एब्रीवन वेलकम टू दिस चैनल फ्रेंट्स आज चपां डिसकस करांगे ची सी टेट बारे सेंट्रल टीचर एलिजिबिल्टी टेस्ट जो है ओधे बारे चपां प्रॉपरली डिसकस करांगे लाइक हो दी स्लेबर स्ट्रक्चर आफ एक्जाम ते बुक्स जो रीड कर पंजाब देविच वैलिड होंदा है पंजाब दे स्कूल ने जिन्ने मी ओथि अपलीकेबल होएगा क्योंकि ओएक स्टेट वलो ले आ जाना एलिजिबिल्टी टेस्ट बट्ट जेडा सेंट्रल टीचर एलिजिबिल्टी टेस्ट है एथी वैलिडिटी जो है आल इंडिया होंदी है ठीक है पूरे इंडिया देविच अपलीकेबल होंदा है किसी भी स्कूल देविच अगर दूसी जॉइन करना चाहं दियो ताप्रेफरेंस एक दित्ती जांदी है उस टीचर नो जीदा सीटेट क्लियर होंदा है तो एदे बारे आपर डिसक्स करांगे क्योंकि 2016 तो बाद सीटेट जो है वो कंडक्ट नहीं कीता सी भी ऐसी वाले ने ते एदा जो है एक रिट्पटेशन भी फाइल किती गई सी ते उस टो बाद जो है एप्रल दे विच एही जज्जमेंट आई सी जस्टिस रेखा पर लिवलों के जो विदिन फोर मन्थ से सीटेट कंड लक्ट कर आया जावे सो होप है के जुलाई दे विच जो है दी नोटिफिकेशन आजेगी सो जो वी इंट्रस्टेड ने आई विल सजेस्ट के होंता अपनी प्रप्रेशन शुरू कार देन तांके जो तानू क्रेंग करना एक्जाम काफी एजी हो जे वैसे ताइदा पैट वाले जो टीचर ने टीजीटी ने जो ओदा मस्ते पेपर टू हुंदा है जिवें आपा पीटेट दे विच देखते हैं सेम ओही स्ट्रक्चर है ओही स्लेबस है ओही पैटरन है ते बाकी अपा डिटेल देविच डिसकेस कार लेन ने दे बारे बट उस तो पहला मैं तो न पीटेट जो है तो प्रपेशन करो टे एक जाएदा लेवल जो है एदा मॉडरेट हुंदा है कोई ज्यादा टाफ ने हुंदा बट पास परसेंट जो है दी काफी काट हुंदी है तो परसेंट तक ही एदा रिजल्ट होंदा हार वारी सो लाइट ने लेना है नो क्योंकि एनना दे कोशन्स जो ने जाधा तर डीप नॉलेज ही ओदेती बेस्ट हुंदी ने सो बाकी में तानू डिटेल देविच दास दियांची सो अगर स्ट्रक्चर दे कंटेंट दी काल करिये अपा सीटर दी ता एदा जो स्ट्रक्चर हुंदा है एदे विच भी से मुल्टिकल चॉइस कोशन्स जो ने ओही वुच्छ जान्दी ने इच केरिंग वान मार्क विद फोर अल्टरनेटिव ते एदे विच कोई भी नेग अगर कोई दोन ना हो लेवल सी टीचर वास्त अप्लाई करना चाहता है ता उस परसन नो पेपर वान ती पेपर टू जो है दोनों ही देने पाएंगे पेपर वान फोर क्लासेज फर्स्ट फिफ्ट प्राइमरी स्टेज टू एन हाफ आर्स जो ने ओता नो दिखते जान देने इस एक्जाम दे विच ते सारे गंपल्सरी सेक्शन्स हुन देने एंदे विच सिमिलरली एक ता चाहिड डिवेल्मेंट और पेडागोजी होएगा साइकोलेजी जिन्हों पागेने थर्टी एमसी क्यू लेंग्विज एक फर्स्ट जो है ती सेकिंड दो लेंग्विज दूसी करनिया हुन दिया ने दोनों ही कंपल्सरी हुन दिया मैंस थे एन्वार्मेंटल साइंसेज ठीक है जी टोटल वन फिफ्टी एमसी क्यूस हुन है ती 150 मार्क हुन देने ना दे नेचर एंड स्टैंडर्ड ओफ कोशेंज ये अगर गाल करिये ता एज हो है बहुत अच्छी एननने इंफोर्मेशन दित्ती हुए अल्रेडी के विल फोकोस ओन अगर अगर अपा चाइल्ड डिवल्मेंट दे पैड़ागोजी दे गाल करि है इट विल फोकोस ओन अंडेस्टेंडिंग दे क्रेक्टिस्टिक्स और नीट्स अफ डिवर्स लेर्नर्स मतलब जो ब्रीफ देविच अनने टॉपिक्स ने अथी दस्य हुए ने क्वालिटीज ऑफ गुड फसिलिटेटर ऑफ लर्निंग लेंगविज वन देविच की है इत्ते ही में फोकोस कार देने ते लेंगविज टू दे विच्वी एलिमेंट्स अफ लेंगविज कम्निगेशन और कॉम्प्रिहेंशन अबिलेटीज ते लेंगविज टू विल बी अलेंगविज अधर दें लेंगविज वन फॉर एक्जामपल ज्वे तुसी अपा पंज दिए ओप्ट कर सकते हैं वैसे हमेशा जो बैटर कॉम्बिनेशन हों देने वही हुं देने कि पंजाबी दे इंग्लिश तो कॉम्बिनेशन राख लेंगविज लेंगविज लनने ओटा ये ता पेपर जो है थोड़ा टाफ होंद है लैंगविज टू नालो तो बैटर है क अपने अपेंडिक्स दे विच दियां हुई है ने होर भी काफी सारी लेंगविज ता नुच ओ भी कन्वीनियंट लग दिया तुस यह चूज कर सकते हूँ दे टेस्ट आइटम्स इन मैथमेटिक्स अन एंविरमेंटल विल फोकुस ओन दा कंसेप्ट अगर तुसी प्राइमरी दे विच जिवें तोड़ा मैठ्स थे इंविरमेंटल साइंस है दे विच्छी कंसेप्ट दे फोकुस करते ने प्रॉब्लम सॉल्विंग अबिलिटी पेडगोजिकल अंडेस्टेंडिंग ओही जो अपना स्लेबस है फर्स्ट फिफ्थ दा ते ना ने क्लियरली मैंशन कीता हुया के फर्स्ट फिफ्थ दा जो एंसी आटी दा स्लेबस है तुसी सिर्फ ओही कवर करना है दो कोशन्स इन टेस्ट फोर पेपर बान भी विल बेस प्रेस्ट ऑन टॉपिक्स प्रेस्क्राइब्ट ओही के फर्स्ट फिफ्थ दे जो टॉपिक्स ने ओना नो कवर करना बट जो डिफिकल्टी लेवल है ओ से केंडरी क्लासिस दा हुंदा है ठीक है जी एदनी के तान वही फर्स्ट फिफ्थ वह लेकोशन्स पादेंगे जो देवल है ओ इंक्रीज हुंदा है ते पेपर टो जो है क्लास सिक्स्थ तो लेके एट तक अलिमेंटरी स्टेज दा है यह वी सेम टू एंड हाफ हार्स मिल देने ओही सेम लेंग्विज वान लेंग्विज टू थे साइकालोजी पैथमेटिक्स एंड साइंस अगरता तुसी कोई वी एक चूज कार सकते हैं देविच वान फिफ्ट्यम से क्यूज ही होंगे सेम ही अधे दस्या होया कि किस तरह दा जो पैटरन है सेट जान दा एक्जाम दा लेंग्विज रेदे चावी तुसी तरह ही चूज करनी है इंग्लिश यह पंचाबी देविच्छो तुसी कोई भी लेंग्विज चूज कार साकते हो जो ए इन अधर स्ट्रक्चर दे कंटेंट है कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है नेक्स्ट अपाँ डिसकस कार लेने असलेबस बारे पेपर वांदे पेपर वांदे विच अगर अपाँ चाइड्ड डेवल्मेंट ते पेडगोजी ती गल के रिये प्राइमरी स्कूल चाइड डोनर ने अल्रडी मेंशन कीता हुय है ओदे बारे ही अपाँ सारा रीड करन अपाँ सेप्ट अफ डेवल्मेंट प्रिंसिपल्स अफ डेवल्मेंट इंफ्लेंस अफ एरेडिट अन्वार्मेंट सोचलाइजेशन प्रोसेस जीनिया वी इंप्रेटन थेरीज ने प्याज़ी कोलबग ते वी गौच की दी कंसेप्ट ऑफ चाइल्ड चेंटर्ड एंड वैसे बेसिकली अगर देखिए ताहां ज्यादा तर कोशन जोने सोचलाइजेशन ते प्रिंसिपल्स अफ डेवल्मेंट ते थेरीज जविचो कुछे जान देने एक्सेल ठीक है जी सो उसलेबस सारा ओही है अगर तुसी रीड किता होया पी टेट दा इंक्ल्यूजिव देखिए लर्निंग एंड पैडगोजी दे जो कॉस्चेंज निवी विच इण वॉल्व हुंदेने लैंग्विज वन दे अगर अपा गल करिये तो दे विच लैंग्विच कॉम्प्रिहेंशन तानू दिख्ता जाओगा रीडिंग अन्सीन पैसेजीज दो पैसेज गते ज ने लेंगविज ने नाल रेलेटर सारे, लेंगविज 2 अगर आपका गाल करिये हो दे विछ फी सेम, Comprehension होंगे 15 questions, with questions on comprehension, grammar and verbal ability, ति पेड़ागोजी दे भी किने 15 questions होंगे दे विछ, Maths दे विछ अगर आपका गाल करिये, Geometry, Shapes, Solutes Around Us, Numbers, Addition and Subtraction, Multiplication, Division, Measurement, Weight, Time, Volume, Data Handling, Patrons, Money, ति यह दे नाल जो रेलेटर ने पेड़ागोजी कल इशू सिमिलर ले एंवायर्मेंटल साइंसेज आपका गाल करिये तो फर्स्टू फिफ्थ हो लेकिया NCRT दे विछ जिनने भी इंचन दे विछ फिफ्टीन कोशन्स आंदे ने दो पैसेजीज आंगे प्रोस पैसेज में भी लिटरेरी साइंटिफिक नरेटिव और डिसकर से ते पैड़ागोजी लेंगिज डिवेल्मेंट्ट दे आई जिनना रेलेटर लेंगिज तू दा भी सेम ही है ते अगे मैथम पैड़ागोजिकल इशूस दे ना रेलेटर कोशन्स सिमिलर्ली साइंज विछ फूड मेटिरियल्स अवर्ड फ लिविंग मुविंग थिंग्स दा दे जिनने भी एंसी आर्टी दे विछ चैप्टर से ओ सारे इनना ने कवर किते हुए प्लस एद नाल ही 10 पैड़ागोजि एही हुन दा एंसी आर्टी दी हिस्ट्री दे विछ एंसी इन तो लेके फिर मेडीवल टे एंड तेया के नाने मौटरं ते खतम किती है मतलब ता नू क्रॉप पर ली सारे रीड करना पहेगा जोग्रफी दा स्लेबस भी शिक्स क्लास विला मेंशन किता है स्टार्टिंग तो लेकि लाइक ग्लोब ना दा चैप्टर है शिक्स क्लास है विछ प्लैनेट फर्स्ट चैप्टर भी ही है सो एंसी आर्ट इस तुसी जिनिया जादी रीड करोगे तुसी बैनिफिट नू होएगा सोशल एंड प्लिटिकल लाइफ भी सारे चैप्टर जो ही ने एंसी आर्टी विले सब्सक्राइब नोट भी इनन ने देता हुए फॉर डिटेल स्लेबस अफ क्लासिज फस्ट टू एट प्लीज रेफर तो एंसी आर्टी स्लेबस और टेक्स्ट बुक्स किसे वही कॉपी करना एंसी आर्टी देस लेबस वगेरा जो भी है इनन ने अपनी साइट ते भी मैंशन कीता हुए तुसे उती चेक कर सकते हो कि पेपर जो है वो सेट कीता जानदा है एंसी आर्टी विया बुक्स जो ते कैंडिडेट्स नो सजेस्ट कीता हुए कि ओ सिर्फ ऑथेंटिक टेक्स्ट बुक्स जो ने ओई रीड करने राधर द इस एक्जाम चे भी काम होनगे ते एदा सीक्रेट भी यही है चाहिए पीटेट है चाहिए सीटेट है जिननी देर तुसी एंसी आर्टी या फिर जो भी तो यह स्टेट यह बुक्स हुम दियाने बेसिक बुक्स जो तुसी नहीं रीड कर दे उननी देर तो आड़ा नहीं मिल सकती तो बैटर है कि अपना होन तो शुरू कार दो एंसी आर्टी जो रीड करना क्लासिक्स तो लेके जो पेपर टू देना चाहिए तो अगर तो एंसी आर्टी जी डिंक वेगारा चाहिए तो कमेंट बॉक्स जो तुसी कमेंट कार सकते हो आई विल शियर वैसे अपनी कोई भी क्वेरी है तो तुसी मैंनों पूच साकते हो ची थैंक यू थैंक्स हो वाचिंग